Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। ये वीडियो पूरा मार्केट रिसर्च बेस्ड है, इसमें मैं अपना ओपिनियन बिल्कुल भी नहीं दूंगा कि यार मार्केट वन डॉलर पर पॉसिबल हो पाएगा शिबा का अथवा नहीं। लेकिन जिस टाइप से मार्केट में न्यूज आ रही है, मार्केट में प्राइस प्रेडिक्शन एक्सपर्ट के द्वारा लगाए जा रहे हैं, उसके बेसिस पर हम यहाँ पर देखेंगे कि क्या Shiba Inu में वन डॉलर जाने की पॉसिबिलिटी है अथवा नहीं है। तो एंड तक वीडियो आप वॉच कर सकते हैं, क्योंकि एक डायरेक्शन आपको ज़रूर मिलेगा कि जिस टाइप से मार्केट में आफ्टर हाल्विंग फर्स्ट डे में पंप आया है, उसको देखते हुए मार्केट में ये करेक्शन और ये अंदाजे लगने लग चुके हैं कि आफ्टर हाल्विंग हिस्ट्री जिस टाइप से रही है बिटकॉइन के हाल्विंग के बाद की, अल्ट कॉइन में जिस टाइप से एक नया सीज़न स्टार्ट होता है हर हाल्विंग के बाद, वो बताता है कि यार इस बार भी शिबा सहित अन्य कई करेंसी जो इस टाइप के अनएक्सपेक्टेड रिटर्न दे सकते हैं, वो पोटेंशियल है उनमें। तो वही के ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो एंड तक वीडियो वॉच करना, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, और आप क्या सोचते हैं शिबा के बारे में कमेंट्स में ज़रूर ओपिनियन लिखना आपका। तो यहाँ पर सबसे पहले हम यही संभावना दर्शा रहे हैं कि क्या शिबा वन डॉलर पहुँच पाएगा अथवा नहीं, इतनी बड़ी क्या रैली आ सकती है शिबा में। तो देखिए, क्रिप्टो मार्केट है, अनएक्सपेक्टेड होना ही क्रिप्टो का दूसरा नाम है। क्रिप्टो में ऐसा कोई सा टारगेट नहीं होता है जो पॉसिबल ना हो। शिबा में वन डॉलर पहुंचना कोई बड़ी भारी बात नहीं है, क्योंकि इससे पहले शिबा की हिस्ट्री रही है जिसमें लाखों परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर Shiba Inu उसी रिटर्न को दोहरा सकता है, जो कि अभी तक अगर आप देखें तो 20 लाख परसेंट का है, अगर इसी हिस्ट्री को आप दोहरा सकता है तो शिबा वन डॉलर से भी ज़्यादा निकल जाएगा। यहाँ पर इन्हीं चीज़ों को, संभावनाओं को दर्शाएंगे। अब दूसरा बड़ा सवाल है कि यार Shiba Inu वन डॉलर तक पहुंच कब पाएगा, कब तक पहुंच पाएगा? तो इसका अगर हम जवाब देखें तो 24 में पॉसिबल नहीं है। ये बात आप ध्यान के रख ही लीजिए कि 24 में पॉसिबल नहीं है कि शिबा वन डॉलर हिट कर जाए। क्या 25 का एक्सपेक्ट रख सकते हैं सर? बिल्कुल रख सकते हैं, क्योंकि 25 में वो पोटेंशियल है जो शिबा को वन डॉलर तक हिट करवा सकता है। लेकिन Bull Run उस बेसिस पर आना चाहिए, तभी ये पॉसिबल है। विदाउट Bull Run हम एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते कि शिबा दो हज़ार चार, दो हज़ार तीस तक भी वन डॉलर पहुंचे, पॉसिबल ही नहीं है। देखिए, दूसरी बड़ी बात यहाँ पर कहूँगा कि बिटकॉइन का बढ़ना बहुत बड़ा फैक्टर रहेगा, क्योंकि बिटकॉइन पुरानी हिस्ट्री रही है, जब बिटकॉइन लगभग 700% बढ़ता है तो शिबा सहित अन्य कॉइन लाखों परसेंट रिटर्न देते हैं। ये 2020 की हिस्ट्री रही है, जब शिबा ने 700% का रिटर्न दिया था, उस टाइम शिबा ने एक साल के अंदर अंदर एक लाख परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया था, जो कि किसी भी एसेट्स, चाहे गोल्ड, रियल एस्टेट या फिर म्यूचुअल फंड या फिर शेयर मार्केट से हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। बट यहाँ पर बिटकॉइन ने वो कर दिखाया था, शिबा ने वो कर दिखाया था। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि ये कैसे पॉसिबल होगा वन डॉलर तक पहुँचना, कौन-कौन से फैक्टर इसमें बड़ा रोल प्ले करने वाले हैं।
तो यहाँ पर मैं जो सबसे पहला फैक्टर यहाँ पर ले रहा हूँ वो है Bull Run का लॉन्ग टर्म चलना, यानी कि Bull Run हमें शिबा को 2025 तक होल्ड रखना है। अब इसके लिए हमें Bull Run का लंबा टाइम पीरियड चाहिए, लगभग 12 से 18 महीने का Bull Run का टाइम पीरियड होना चाहिए। 12 महीने का भी कम से कम कम है, कम से कम 18 महीने का Bull Run जो कि लास्ट मंथ 2025 तक चलता रहे, तभी जाके हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि Shiba Inu one dollar possible. यहाँ पर Bull Run में वो होगा जो अनएक्सपेक्टेड रहा है, क्योंकि अगर आप शिबा का Bull Run देखें तो 2012 का देख लो, 16 का देख लो, 20 का देख लो, जिस टाइप से Bull Run में मार्केट बढ़ा है और अल्ट कॉइन सीजन एक नया स्टार्ट होता है और कई हर Bull Run में कई नए टोकन मार्केट में उभर कर आते हैं और पुराने टोकन अनएक्सपेक्टेड रिटर्न देते हैं, तो वही एक्सपेक्टेशन हम आज कर सकते हैं। दूसरी बड़ी यहाँ पर वजह रहेगी शिबा के वन डॉलर पहुँचने में, वो है मीम टोकन का वापस बढ़ना। अगर आप सुबह का वीडियो मेरा देखा होगा उसमें मैंने स्पष्ट एक डिटेल में बताया है कि किस टाइप से अचानक से आफ्टर हाल्विंग फर्स्ट डे और आफ्टर हाल्विंग वाले डे में मीम टोकन ने बड़ा रिटर्न बढ़कर दिखाया है। क्योंकि अगर यहाँ पर देखें तो फ्लो की 24% बढ़ा है, पेप को देख लो तो लगभग 18% तक रिटर्न दिया है पेप ने, देख लीजिए 15-16%। उसके अलावा अगर आप शिबा और डोज कॉइन को देखें तो लगभग 13 से 9% तक का रिटर्न शिबा में 18% हो चुका है और डोज कॉइन में देखें तो लगभग 9% हो गया था, अभी कम हो गया है। अगर इनकी तुलना में आप शिबा बिटकॉइन सहित अन्य कॉइन को देखें तो मात्र 3%, 4%, 1%, 2% का ही रिटर्न देखने को मिल रहा है आपको ज़्यादातर कॉइन में। ये बताता है कि वापस मीम टोकन में लोगों ने फिर से इंटरेस्ट दिखाया है और वापस मीम टोकन उभर कर आए हैं। ये रैली वही है जो अभी 300% का रिटर्न देकर निकाली थी आ, उस टाइम, और 700 से 800% मीम टोकन अन्य बढ़ गए थे और वही चीज़ें अब नज़र आ रही है। और ये बात स्पष्ट करती है कि ये Bull Run भी मीम टोकन को ही जाने वाला है। और अगर हम इन्हीं मीम टोकन में अगर दो कैटेगरी जो मीम टोकन को कड़ी टक्कर दे सकती है वो एआई और गेमिंग टोकन में देखें तो कोई ख़ास टोकन अभी मार्केट में है नहीं, जिस कारण से इस टोकन में कुछ यहाँ पर ग्रोथ निकले। अगर हम नियर प्रोटोकॉल के देखें तो 8% बढ़ा है ये, रेंडर 11% और जो सबसे पॉपुलर है फेज डॉट ए आई सात परसेंट बढ़ा है, नेटवर्क भी 8%। तो ये इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहे जितना रिटर्न देना चाहिए। तो मीम टोकन फिर से बाजी मारता हुआ दिख रहा है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि शिबा वन डॉलर पहुँच सकता है। अगला पॉइंट हम देखते हैं वो है आपका लाइक इंडियंस का। जिस टाइप से इंडियंस का रुझान मीम टोकन की तरफ बढ़ा है और ख़ासकर शिबा को लेकर उनकी सीरियसता दिखी है। लूसी ने भी हाल ही में उनको ट्वीट किया था और उनको मेंशन किया था कि इंडियंस का एक हैशटैग बड़ा ट्रेंड कर रहा है। तो ये बात साबित है कि अभी हाल ही में वजीर एक्स की लिस्ट भी आई थी जिसमें सबसे ज़्यादा वजीर एक्स पर शिबा को ट्रेड किया जा रहा है इंडियंस के द्वारा, और वजीर एक्स इंडिया में ही खासकर ज़्यादा पॉपुलर है। तो ये बात साबित करती है कि इंडियंस का बड़ा रोल रहने वाला है Shiba Inu में और ये Shiba Inu के बढ़ने में बड़ा योगदान देगी। तो इंडियंस का भी एक बड़ा रोल यहाँ पर रहेगा शिबा को वन डॉलर पहुँचाने में। हाल ही में जो रैली आई अचानक से अट्ठारह परसेंट मार्केट बढ़ गया। ये वही मार्केट है जो एक रेंज में फंसा हुआ था काफ़ी दिनों से इस रेंज में, लेकिन कहते हैं ना कि यार अचानक से इन्वेस्टर शिबा में आ जाते हैं, पता नहीं कहाँ से आते हैं। अगर आप देखें वॉल्यूम 157 बढ़ गया, नहीं तो लाले पड़े हुए थे वॉल्यूम बढ़ने के, लेकिन अचानक से बढ़ गया। एक बड़ी वजह जो शिबा को वन डॉलर पहुंचा सकती है वो है न्यू यूज़र। Shiba Inu जब 20 लाख परसेंट बढ़ा था और 2020 की बात है जब Bull Run आया था, उस बीच Shiba Inu के बढ़ने के पीछे न्यू यूज़र ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल थे उस टाइम, खासकर इंडियंस। तो नए यूज़र शिबा को वापस उसी लेवल पर पहुंचा सकते हैं जो आफ्टर बिफोर 2020 में हुआ था। यहाँ पर अगर हम बात करें तो नए यूज़र ज़्यादातर शिबेरियम के माध्यम से शिबा पर शिफ्ट हो रहे हैं। और दूसरी बात, यहाँ पर जिस टाइप से सोशल मीडिया पर Shiba Inu को लेकर ट्रेंड चल रहा है कि मीम टोकन वापस करोड़पति लोगों को बना सकता है जैसे कि पिछली बार बनाया था, तो ये भी एक बड़ी वजह रहेगी कि Shiba Inu बड़ा पंप दिखा सकता है नए यूज़र जब वो एक्टिव होंगे। और एक रिपोर्ट के अनुसार जब नए यूज़र आते हैं तो वो लमसम पैसा इन्वेस्ट करते हैं क्योंकि उनको मार्केट का अंदाज़ा नहीं होता है, नॉलेज नहीं होता है। तो इस कारण से वो ज़्यादा लालच के चक्कर में यहाँ पर बड़ा पैसा इन्वेस्ट करते हैं और वो शिबा को बड़े लेवल पर ले जाएगा, जो कि पॉसिबल है वन डॉलर का हिट करवाएगा, क्योंकि उससे तेज़ी से मार्केट बूस्ट होगा वन डॉलर की दिशा में। और इसके अलावा बिटकॉइन ईटीएफ में भी अगर यहाँ पर ईरान इसराइल का गतिरोध थमता है तो कहीं ना कहीं यूएस के लोग फिर से ईटीएफ में आएंगे और बिटकॉइन के पाँच लाख डॉलर के एक्सपेक्टेशन में वो ईटीएफ के माध्यम से बिटकॉइन में पैसा लगाएंगे। 2020 की तुलना में 24 में बिटकॉइन सहित क्रिप्टो मार्केट में पैसा लगाना आसान हुआ है। ये भी कारण रहेगा कि लोग ज़्यादा इन्वॉल्व होंगे इस Bull Run में, तो ये भी एक बड़ी वजह यहाँ पर निकल कर आएगी। और जो लास्ट मैं बात कर रहा हूँ वो है हाल्विंग हिस्ट्री। अगर बिटकॉइन के हाल्विंग हिस्ट्री देखें, चाहे 12, 16, 20 और अब 24 की, तो ये हिस्ट्री बताती है कि हर बार बिटकॉइन ने अनएक्सपेक्टेड रिटर्न दिया है। अगर आप देखें 12 में, तो 12 में 11 रुपये चल रही थी बिटकॉइन की प्राइस, वो अचानक से छः सौ सात सौ परसेंट हो जा, छः सौ सात सौ डॉलर हो जाती है एक BTC। उसके बाद 16 की बात करें तो लगभग 600 डॉलर के आसपास चलता है मार्केट और अचानक से पच्चीस हज़ार डॉलर BTC की प्राइस पहुंच जाती है। 20 की बात करें तो 3000 तक बिटकॉइन की प्राइस आ गई थी और अचानक से चौंसठ हज़ार से ज़्यादा BTC की प्राइस बढ़ जाती है। तो वही हिस्ट्री अब वापस होना है और मार्केट उसी लेवल के साथ आगे की तरफ जाना है। तो ये सब पॉइंट्स बताते हैं गाइस कि Shiba Inu one dollar possible है। आपको बस पेशेंट रखना है, होल्ड इज गोल्ड के साथ रहोगे और डर और लालच को कंट्रोल करोगे इस Bull Run में, तो आप भी अगले मिनी मिलीनियर बिटकॉइन Shiba Inu से बन सकते हैं। पर धैर्य के साथ आगे बढ़ना होगा। हालांकि कोई क्रिप्टो एडवाइस नहीं है, पर्सनल एडवाइस है, लेकिन जो न्यूज़ बता रहे हैं उसके बेसिस पर है। आप अपने हिसाब से रिसर्च जरूर करें, उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट बड़ा रिस्की मार्केट है। मिलते नए वीडियो में, नमस्कार।